Hello guys, welcome to my YouTube channel. इस वीडियो में मैं बात करने वाला हूं Amazon brand की ओर से आने वाला Amazon Solimo room heater, जिसे कि मैं लास्ट 6 मंथ से यूज़ कर रहा हूँ। 6 मंथ बाद में इसका क्या कंडीशन है, क्या ये प्रॉपरली वर्क कर रहा भी है कि नहीं, या फिर ये रूम को हीट करने में कितना टाइम लेता है, या फिर कितने बाय कितने रूम के लिए परफेक्टली है, तो सारी चीज़ें मैं आपको इस वीडियो में शेयर करने वाला हूँ। और ये मैंने अमेज़न से परचेज़ किया था 899 में। अमेज़न पे डिफरेंट डिफरेंट सेलर है, सेम ये रूम हीटर कोई 999, 1099 का सेल कर रहा है। जो सेलर से मैंने परचेज़ किया उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। जब मैंने परचेज़ किया ऑफर भी चालू था, तो हो सके आपको भी कम प्राइस में मिल जाए। आप एक बार डिस्क्रिप्शन चेक कर लेना, प्राइस अप एंड डाउन भी होते रहता है। सो सबसे पहला हम ओवरऑल क्वालिटी की बात कर ले तो जैसे कि रूम हीटर है तो मतलब गर्म होएगा ही, तो ये सबसे पहला मन में क्वेश्चन रहता है। सो जैसे कि इसे आप यूज़ करोगे, यूज़ करने पर इसकी बॉडी की क्वालिटी बहुत ही प्रीमियम है। मेरे पास एक दूसरा भी रूम हीटर है, वो बहुत ही हल्का क्वालिटी का, तो इसकी बॉडी गर्म हो जाती थी, लेकिन इसकी बॉडी गर्म नहीं होती। इसकी बॉडी एकदम मतलब नॉर्मल टेम्परेचर रहती है। आप यूज़ करते टाइम पे आपको इसे ना एकदम पैक वाली जगह पे नहीं रखना है, जैसे कि कोई भी खांचा या फिर ड्रॉअर बना हुआ है, आप सोचते हो इसके अंदर फिट कर दो तो जिससे कि आपका काम हो जाए, वैसी जगह पर नहीं रखना है, इसे ओपन प्लेस में रखना है, कोई भी पैक जगह पे नहीं रखना है। दोनों साइड में आपको एयर खींचने के फैन देखने को मिल जाएंगे, तो इधर से और इधर से ये एयर लेगा। तो काफ़ी लोग सोचते हैं कि इस तरह यूज़ करने के लिए, पर मैं सजेस्ट करूँगा इस तरह यूज़ करोगे तो बहुत ही जल्दी आपके रूम को ये गर्म करेगा और ज़्यादा से ज़्यादा ये एयर साइड से ले पाएगा। तो मैं मोस्ट ऑफ the time इसे खड़ा करके ही यूज़ करता हूँ। अब सामने की क्वालिटी की बात करें, ये ओवरऑल पूरा प्लास्टिक मटेरियल आपको देखने को मिल जाएगा। प्लास्टिक मटेरियल बहुत ही प्रीमियम है, आप एकदम फास्ट में भी यूज़ करोगे कोई भी फ़र्क नहीं पड़ेगा, मेल्ट वगैरह कुछ भी नहीं होएगा। अब काफ़ी लोग को डाउट रहता है कि ये ऑक्सीजन को कम करता है, नमी हो गई, ह्यूमिडिटी हो गई तो उसको कम करता है, तो जिससे कि काफ़ी लोग सजेस्ट करते हैं पानी का बाउल रखिए, प्लांट रखिए, और इसे जो कि है ना बंद कमरे में मत यूज़ कीजिए, ऐसा करके सजेस्ट करते हैं। सो मैं कैसे यूज़ करता हूँ, तो विंटर के सीज़न में हमें जो कि गर्मी मतलब है ना थोड़ी गर्मी चाहिए रहती है, नॉर्मल टेम्परेचर चाहिए रहता है रूम के अंदर, जिसके कारण जो कि हम कोई भी काम करें वो उसमें कॉन्सेंट्रेट हो पाए। सो अभी जैसे कि इसे आप फॉर एग्जांपल यूज़ कर रहे हो नाइट के टाइम पे, सोने के टाइम पे यूज़ कर रहे हो, काम करने के टाइम पे यूज़ कर रहे हो, तो आप जो भी डोर वगैरह है वो थोड़ा सा आप ओपन रखिए, ओपन रखिए जिससे कि बाहर की हवा थोड़ी अंदर आ पाएगी, और बाहर की हवा जितनी अंदर आएगी और ये ऑलमोस्ट 15 से 20 मिनट में 10 बाय 15 के रूम को जो कि ये हीट मतलब गर्म कर देता है। और इसके अंदर ऑटोमेटिकली कट ऑफ का सिस्टम भी लगा हुआ है, तो जब ये देख लेता है कि यह ज़्यादा गर्म हो गया तो ये ऑटोमेटिकली टर्न ऑफ हो जाएगा और इस हिसाब से वापस से टर्न ऑन हो जाएगा। तो ये थर्मो कट ऑफ का आपको देखने को मिल जाता है। तो ये चीज़ इसके अंदर बेनिफिट है। और ये आपको जैसे कि ठंडी करने की मैंने 15 मिनट बताया, ये मैं राजस्थान एरिया में रहता हूँ, यहाँ जो कि बाहर फ्रीज जैसे बर्फ़ बर्फ़ नहीं गिरती है, नॉर्मल ठंडी रहती है। यूपी हो गया, राजस्थान, मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र, इधर एरिया में ऑलमोस्ट सेम ठंडी रहती है। आप कश्मीर जैसे एरिया में रह रहे हो, वहाँ 10 बाय 15 या 10 बाय 20 का रूम है आपका, तो इसको गर्म करने में मे बी 25 से 30 मिनट ले लेगा। तो टोटली डिपेंड करता है बाहर आपकी कितनी ठंडी है और कितना आपका टेम्परेचर मतलब कितना सेल्सियस टेम्परेचर है, सो वो टोटली डिपेंड करता है।
अभी नेक्स्ट क्वेश्चन आता है इसे वर्क कैसे करते हैं, मतलब ये किस तरह चलता है। तो इधर आपको सबसे पहला पावर ऑफ का देखने को मिल जाएगा, बाद में सेकंड फैन का देखने को मिल जाएगा। गर्मी के सीजन में इसे आप एक फैन की तरह भी यूज़ कर सकते हो। बाद में आता है हमारा 1000 वॉट, तो सिंगल डॉट पे रखोगे तो 1000 वॉट जैसे कि फ़ैन की तरह वर्क करेगा। और इसके अंदर जो कि ग्रिल जैसे लगे हुए तो वो करंट सप्लाई होकर गर्म होते हैं और जो भी हवा रहती है वो आके गर्म होकर पास होती है। जिस तरह हेयर ड्रायर रहता है वो सेम जो कि मैकेनिकल इसके अंदर अप्लाई किया हुआ है। और बाद में डबल आता है तो जो कि वो ग्रिल को और भी ज़्यादा गर्म कर देता है, तो जो भी हवा इधर से खींच के आगे पास करता है तो वो थोड़ी ज़्यादा गर्म होकर थ्रो होती है। तो इस तरह ये वर्क करता है। इधर कट ऑफ का है तो ये देख सकते हो साउंड आएगा अभी, तो इस तरह का साउंड आएगा। तो मिनिमम मैं बीच में रखता हूँ, आप ज़्यादा चाहो तो ज़्यादा भी रख सकते हो, जितना चाहो उतना अपने हिसाब से, अपने रिक्वायरमेंट के हिसाब से रख सकते हो। अब प्लग की बात कर लेते तो आपको ये एसी वाला जो सॉकेट रहता है उसमें ये प्लग लगेगा, तो हो सके आपके घर में ना लगे ये प्लग, मतलब आपका ये थोड़ा सा बड़ा लगे प्लग, तो आपको बाहर से एक 3 पिन वाला जो कि परचेस करना पड़ेगा 30-40 रुपीज़ का, तो वो इसके अंदर लगाना, बाद में उसको आपको अपने नॉर्मल प्लग के अंदर लगा देना। तो ये चीज़ आपको ध्यान रखना है। सो ऑलमोस्ट इसके बारे में मैंने सभी चीज़ें डिटेल में बता दी है। कुछ भी चीज़ मैं भूल गया रहा तो आप मुझसे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हो। तो जैसे कि लास्ट 6 मंथ से मैं यूज़ कर रहा हूँ, 6 मंथ बाद में भी ये प्रॉपरली वर्क कर रहा है। कुछ भी डाउट रहेगा तो आप मुझसे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हो। सो ये मैंने अमेजोन से परचेस किया था 899 का। अमेजोन पे डिफरेंट डिफरेंट सेलर है, सेम ये कोई 999 1099 का सेल कर रहा है। जो सेलर से मैंने परचेस किया उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। जब मैंने परचेस किया ऑफर भी चालू था, तो हो सके आपको भी कम प्राइस में मिल जाए। आप एक बार डिस्क्रिप्शन चेक कर लेना, प्राइस अप एंड डाउन भी होते रहता है। और ये दो कलर वेरिएंट में अवेलेबल है, White colour में और ये वाले कलर में। तो कलर से मुझे इतना फ़र्क नहीं पड़ा, व्हाइट वाला थोड़ा सा महंगा था तो इसके लिए मैंने ये वाला परचेस कर लिया है। तो आप आपको ये वीडियो अच्छा लगा रहेगा, वीडियो अच्छा लगा जाता है तो वीडियो को लाइक कर दीजिए। इसे और भी इंटरेस्टिंग वीडियो चाहिए तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। Thank you so much for watching this video.